हेलो व्यूअर्स, स्वागत है आप सभी का NS Learning YouTube channel पर। जैसा कि हमने आपको बताया था कि हम बिल्कुल बेसिक से शुरुआत करेंगे mathematics में, तो पिछले वीडियो में हमने क्लासिफिकेशन ऑफ नंबर्स पढ़ा था और आज हम पढ़ेंगे इस वीडियो में vibhajyata ka niyam, divisibility rules. सबसे पहले देखेंगे दो से vibhajyata ka niyam. ठीक है, यहाँ पर 24, 440, 886 ये सारे उदाहरण दिए हुए हैं। अब यहाँ पर दो से vibhajyata ka niyam ये कहता है कि यदि किसी संख्या का इकाई का अंक क्या हो, 0, 2, 4, 6, 8, ठीक है, इनमें से कोई भी अंक हो इकाई का, तो वह संख्या दो से विभाजित हो जाएगी। यानी कि विभाजित होने का मतलब है कि शेषफल क्या आना चाहिए आपका, ज़ीरो आना चाहिए। अगर उस संख्या में हम दो का भाग देते हैं तो शेषफल कितना आना चाहिए, शून्य आना चाहिए, जैसे कि यहाँ पर हम देखते हैं। ओके, तो आठ लेंगे, फिर टू फोर जा एट, और यहाँ पर हमारा शेषफल कितना आया है, ज़ीरो। इसी तरीके से जब हम आगे चलेंगे तीन से चार से विभाज्यता के नियम में, तो शेषफल आपको ज़ीरो मिलना चाहिए। तो यहाँ पर देखिएगा कि इकाई का अंक जो है फोर है, ज़ीरो है, सिक्स है, एट है एंड टू है, अतः ये सारे नंबर्स क्या होंगे, दो से विभाजित हो जाएंगे। देखते हैं तीन से विभाज्यता का नियम। ओके, तीन से विभाज्यता के नियम में हमें यह देखना है कि किसी भी संख्या के अंकों का योग यदि तीन से विभाजित हो रहा है तो वह नंबर भी तीन से विभाजित हो जाएगा। तो यहाँ पर हम उदाहरण लेते हैं five thirteen, five hundred and thirteen में क्या होगा, five plus one plus three that is equals to what, that is equals to nine, और नाइन जो है वो थ्री के टेबल में आता है, आप सभी जानते हैं इसको। अतः फाइव थर्टीन क्या होगा, थ्री से डिविजि-, डिविजिबल हो जाएगा। ओके, इसी तरीके से थ्री सिक्सटी नाइन में भी हम देखेंगे नाइन एंड सिक्स कितने हो जाएंगे, फिफ्टीन, फिफ्टीन और थ्री कितना हो जाएगा, एटीन, और यहाँ पर जो एटीन है वो भी थ्री के टेबल में आता है, अतः यह नंबर थ्री सिक्सटी नाइन भी तीन से विभाजित हो जाएगा। इस तरीके से आप तीन से विभाज्यता का नियम देख सकते हैं। देखते हैं नेक्स्ट फोर से विभाज्यता का नियम। फोर से विभाज्यता के नियम में दो रूल्स होते हैं। हमें सबसे पहले क्या करना है कि अंतिम दो अंक देखने हैं, किसी भी संख्या के इकाई और दहाई के दो अंक देखने हैं। अगर उन दो अंकों से बनी संख्या चार से विभाजित हो जाती है तो वह नंबर भी चार से विभाजित हो जाएगा। इसी तरीके से सेकंड रूल ये कहता है कि यदि अंतिम दो अंक क्या हो, ज़ीरो, अंतिम दो अंक अगर दोनों ही ज़ीरो हो तो वह संख्या चार से पूर्णतः विभाजित हो जाएगी। जैसे कि यहाँ पर एक उदाहरण दिया हुआ है फोर हंड्रेड, चूँकि यहाँ पर लास्ट में अंतिम अंक दोनों क्या है, ज़ीरो है, अतः ये संख्या फोर से विभाजित है। इसी तरीके से फोर्टी एट भी फोर की टेबल में आता है, यानी कि जब हम फोर्टी एट में फोर से डिवाइड करेंगे तो शेषफल ज़ीरो आएगा। दैट्स वाई फोर फोर्टी एट क्या हो जाएगा, फोर से विभाजित हो जाएगा, fully divisible by four. Okay, next देखते हैं पाँच से vibhajyata ka niyam. यहाँ पर इकाई के अंक क्या होने चाहिए, ज़ीरो एंड फाइव। आप लोगों को फ्रेंड्स ये वीडियो इसलिए बताई जा रही है ताकि आप लोगों का रिवीजन हो जाए, क्योंकि मैक्सिमम लोगों को ये पता होते हैं रूल्स, लेकिन इनमें से दो संख्याओं के रूल्स जो हैं हम कभी भूल भी सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर सेवन और इलेवन की हम बात करते हैं, तो इनको एक बार रिवाइज़ करना बहुत ज़रूरी है ताकि एग्ज़ाम में हम छोटी सी चीज़ के कारण अटके ना, कोई क्वेश्चन हमसे छूट ना पाए। ओके, तो यहाँ पर पाँच से vibhajyata ka niyam ये कहता है कि इकाई का अंक क्या होना चाहिए, या तो ज़ीरो होना चाहिए या फाइव होना चाहिए। तो यहाँ पर जब हम ऑब्जर्व करेंगे संख्या में तो इकाई का अंक क्या है, zero, five and five. That's why ये तीनों नंबर क्या होंगे, पाँच से विभाजित हो जाएंगे। देखते हैं नेक्स्ट छः से vibhajyata ka niyam. छः से vibhajyata ka niyam ये कहता है कि छः के दो फैक्टर होते हैं, टू एंड थ्री। तो यदि किसी संख्या में दो और तीन दोनों का ही पूरा पूरा भाग चला जाए तो वह संख्या छः से विभाजित हो जाएगी। यहाँ पर जैसे कि हम एग्जाम्पल लेते हैं वन ज़ीरो टू सिक्स, इकाई का अंक देखा तो छः है, अतः ये दो से विभाजित हो जाएगी। अब हमने इनके अंकों का योग किया, वन और टू कितना हो जाएगा थ्री, सिक्स और थ्री कितना हो जाएगा नाइन। चूँकि नाइन थ्री की टेबल में आता है अतः ये भी थ्री से डिविजिबल है। इसका मतलब वन ज़ीरो टू सिक्स जो है वो दो व तीन दोनों से विभाजित है। किससे विभाजित है, दो व तीन दोनों से विभाजित है, अतः ये ऑटोमेटिकली क्या हो जाएगा, छः से भी विभाजित हो जाएगा। देखते हैं नेक्स्ट सात से vibhajyata ka niyam. देखिए सात से vibhajyata ka niyam पर गौर करना फ्रेंड्स, ठीक है। यहाँ पर क्या करेंगे हम, फोर फोर्टी वन एक एग्जाम्पल लेते हैं। अब 441 में क्या करना है, इकाई का जो अंक है उसको दो गुना करना है, यानी कि दो से गुणा करना है। फर्स्ट स्टेप में आपने क्या किया कि यहाँ पे जो इकाई का अंक है उसको दो से गुणा किया, दुगुना किया, तो आंसर कितना आया, दो आया। अब क्या करना है, जो बाकी बची संख्या है यानी कि इकाई अंक के अलावा शेष जो संख्या है 44, उसमें से हमारा जो आंसर दुगुना करने पर आया है वो माइनस कर देंगे। तो 44 में से 2 माइनस किया तो कितना आया, सभी बताएंगे, 42 आ जाएगा। ओके, अब जो 42 है क्या ये 7 की टेबल में आता है, क्या ये 7 से विभाजित होता है? जी हाँ, ये 7 से विभाजित होता है। अतः ये जो संख्या है ना 441, ये भी 7 से विभाजित हो जाएगी। ठीक है, एक बार एक एग्जाम्पल के थ्रू और देख लेते हैं, जिन लोगों को ये vibhajyata ka niyam याद नहीं है उनको भी याद हो जाएगा। ठीक है, सबसे पहले हम क्या करेंगे, इकाई का अंक लेंगे थ्री, इसको किससे गुणा करेंगे, दो से, तो कितना हो जाएगा सिक्स। अब जो बची हुई संख्या है यानी कि थर्टीन, उसमें से क्या माइनस कर लेंगे, इस सिक्स को माइनस कर लेंगे। तो थर्टीन में से सिक्स जब माइनस होगा तो बचेगा क्या, ऑब्वियसली सेवन बचेगा। ओके, अब जो सेवन है वो सेवन की टेबल में आता है, सेवन से पूरी तरह विभाजित हो जाता है। अतः ये जो संख्या है वन थर्टी थ्री, ये भी किससे विभाजित हो जाएगी? सेवन से विभाजित हो जाएगी। तो आई होप ये नियम आपका क्लियर हो गया है। अब देखते हैं आठ से विभाज्यता का नियम। ठीक है, तो यहाँ पर ये जो विभाज्यता का नियम है वो चार के सिमिलर ही है। चार में हमने अंतिम दो अंकों को देखा था, तो आठ में हम क्या देखेंगे? अंतिम तीन अंकों को। आठ के लिए हम अंतिम तीन अंक देखेंगे। अंतिम तीन अंक इस प्रकार से देखेंगे, जैसे कि ये एग्जाम्पल लेते हैं वन टू टू फोर। यहाँ पे हमने देखा टू ट्वेंटी फोर। क्या टू ट्वेंटी फोर में एट से भाग हो रहा है? बिल्कुल हो रहा है। और लास्ट में यहाँ पे जो हमारा आंसर होगा, जो शेषफल होगा, वो क्या, क्या आ जाएगा? शून्य हो जाएगा। और भाग कितनी बार जाएगा? ये भाग चला जाएगा हमारा ट्वेंटी एट टाइम्स। तो शेषफल आ रहा है ज़ीरो। इसका मतलब टू ट्वेंटी फोर में आठ से भाग जा रहा है, अतः ये संख्या क्या हो जाएगी? आठ से पूरी तरह विभाजित हो जाएगी। इसी तरीके से एक तो ये रूल हो गया। इसी में दूसरा रूल ये कहता है कि यदि अंतिम तीन अंक यदि अंतिम तीन अंक क्या हो, शून्य हो, तीनों ही अंक क्या हो जाएं, इकाई दहाई सैकड़ा के तीनों ही अंक अगर शून्य होते हैं, उस स्थिति में भी वह संख्या आठ से विभाजित हो जाएगी। ये होता है आठ से विभाज्यता का नियम। नेक्स्ट देखते हैं नौ से विभाज्यता का नियम क्या कहता है। भाई ये भी तीन के सिमिलर है। तीन में हम क्या देखते थे कि जो संख्या दी हुई है उसके अंकों का योग कर लो। अंकों का योग करते हैं तो हम पाते हैं कि यहाँ पर अंकों का योग करने पर एटीन आता है। तो क्या एटीन नाइन की टेबल में आता है? जी हाँ, एटीन जो है वो नाइन की टेबल में आता है। अतः सेवन ट्वेंटी नाइन में नाइन से पूरा पूरा भाग चला जाएगा और यही है नाइन से विभाज्यता का नियम। ठीक है, देखते हैं दस से विभाज्यता का नियम, द इजीएस्ट रूल. ओके, सबसे पहले ये देखना है कि जो इकाई का अंक है वो ज़ीरो है या नहीं है। बस हो गया आपका काम। ये दस से विभाजित हो जाएगी तीनों संख्या। भाई जैसे ट्वेंटी है, टेन से डिवाइड करेंगे, एक जीरो से एक जीरो कैंसिल किया तो कितना आ जाएगा, टू। ओके, तो यहाँ पर ये सारी संख्याएं दस से विभाजित हो रही हैं। देखना है हमें इकाई का अंक ज़ीरो है या नहीं है। इकाई का अंक ज़ीरो है तो दस से विभाजित हो जाएगी। देखते हैं ग्यारह से विभाज्यता का नियम। ग्यारह से विभाज्यता का नियम ये कहता है कि आप किसी भी संख्या के अल्टरनेटिव अंकों को उठाओ, ठीक है, अल्टरनेटिव अंकों को लेने के बाद उनका सम करवाओ, अलग-अलग योग करवाने के बाद में उनका डिफरेंस करो। अगर उनका डिफरेंस ज़ीरो या फिर इलेवन की टेबल में से कोई अंक आता है, मतलब इलेवन का कोई गुणज हो, तो वह जो संख्या है वो ग्यारह से विभाजित हो जाएगी। चलिए इसको सॉल्व कर लेते हैं जल्दी से। यहाँ पे हमने अल्टरनेटिव नंबर उठाया है, सबसे पहले वन, फिर इसे छोड़ा, फिर ये वाला उठा लिया। तो वन और थ्री को जब हम ऐड करेंगे तो आंसर कितना आ जाएगा भाई, फोर आ जाएगा।
अब हम क्या करेंगे, जो बचे हुए अल्टरनेटिव नंबर्स हैं उनको लेंगे। यहाँ पर बचे हुए अल्टरनेटिव नंबर क्या है, थ्री है और वन है। अब हम थ्री और वन को अलग से सेपरेट योग करेंगे इनका, ठीक है। सम किया तो इनका सम भी कितना आया, फोर आया। अब जो दोनों के सम है उन दोनों के सम का हम डिफरेंस निकालेंगे। तो जब हमने फोर में से फोर को माइनस किया तो क्या आंसर आया, ज़ीरो। अगर आंसर ज़ीरो है इसका मतलब ये जो संख्या है वो ग्यारह से पूरी तरीके से विभाजित हो जाएगी यहाँ पर। तो इस तरीके से आप चेक कर सकते हैं कि कोई संख्या इन नंबर से डिविजिबल है या नहीं है। ओके, तो आई होप आपको ये रिवीजन हो गया होगा। अब आप एग्जाम में कभी भी अटकने वाले नहीं हैं, वहाँ पे बिल्कुल भी आपको एक सेकंड भी टाइम वेस्ट नहीं करना है, क्योंकि वहाँ पर समय ही सब कुछ है। जो फटाफट कर गया क्वेश्चन पेपर को सॉल्व, वो ही वहाँ पर आगे बढ़ने वाला है। तो अपनी स्पीड को maths में बढ़ाइए, यही यहाँ पर गुरु मंत्र है। तो चलते हैं, मिलते हैं आपसे नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए टेक केयर।